हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों काल जाता है कि इंसान अगर किसी जीव से सबसे ज्यादा डरता है तो वो है साप जियां साप जो कि एक ही जटके में किसी भी इंसान के पहचान को खत्म कर सकता है लेकिन दोस्तों आपने अब तक दुनिया के सबसे ज्यादा जहरीले सांपों को देखा होगा लेकिन आज हम आपको कुछ और दिखाने बारे हैं आज हम आपको वर्ल्ड के कुछ सबसे बड़े सांपों से मिलवाने बारे हैं कुछ ऐसे साप जो कि एक बार में बड़े से बड़े जानवर को निगल जाएं तो चलिए बिना देर कि ये शुरू करते हैं आज का नया एपिसोड लेकिन उससे पहले दोस्तों आपसे एक छोटी से रेक्वेस्ट कि अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजे दोस्तों ये है उननचास फुट का अजगर यानि कि 15 मीटर लंबाई है ज़रा देखें कितना खतरनाग लग रहा है इसकी तो लंबाई देखकर ही किसी की जान निकल जाए दोस्तों हुआ ये कि इंडोनेजिया में एक दिन एक पती पतनी खेत में काम कर रहे थे उन्हें अचानक ये सांप देख्या उस समय ये सो रहा था इससे देखकर पहले तो इन्हें समझ नहीं आया कि इतना बड़ा ये है क्या लेकिन जब बाद में पता चला कि ये सांप है और वो भी अजगर तो इन्होंने लोकल प्रशासन को इसकी खबर दे इससे जैसे तैसे फकड़ा गया अब ये एक जू में बंद है ये देखिए कितना बड़ा है इसके बारे में कहा जाता है कि ये किसी भी इंसान को भी एक ही जटके में निगल सकता है जू में जो इसकी देखभाल करने वाले लोग हैं वो भी इससे डरते हैं कई बार ये विशाल काय अजगर इन पे भी हमला करने के कोशिश करता है ज़रा देखिए इसे ऐसा लग रहा है मानो जीता जाकता दानव हो ये दोस्तों आपने ग्रीन आना कॉंड़ा का नाम तो सुनाएंगोगा जियां ये है दुनिया का सबसे बड़ा साप और ये रहते हैं ब्रजिल के अमेजन जंगल में दोस्तों ये इतने बड़े होते हैं कि जो इन्हें देख ले वो कभी ने भूल नहीं सकता दोस्तों आपने आज तक जितनी भी हॉलिवुड की फिल्में देखी होंगी महां खड़ी एक इमारत को जब गिराया गया तो वहां गिरा मलवा अपने आप ही हिलने लगा तोस्तों जब मजदूर उस मलवे के प्यास गए तो उन्हें एक बहुत बड़ा अनाकॉंडा दिखाई दिया जिससे देखने के बाद वो सब भी दूर भागने लगे महीं कंस्ट्रक्शन साइट पे मौजूद इंजीनियर ने बड़ी सूचबूच से साप की पूच को बैंद कर एक तीन मंजिला उची क्रेन से उसे उठाया लेकिन साप की लंबाई बहुत ज्यादा थी जिस वज़ासे साप का मूँ अभी भी जमीन पे लगा हुआ था ये विडियो भी रिकॉर्ड की गई जिसमें इस वैशाल का साप को दिखाया गया था इस साप की लंबाई 33 फीट थी और मोटाई भी काफी ज्यादा थी वजन था लगभग 400 किलो हलंकि इस साप मलवग गिरने और उसके बाद क्रेन से उठाय जाने की वज़ा से जिन्दा नहीं बच सका लेकिन दोस्तों जरा सोचिए कि इस तरह के अभी भी कई साप हैं जो कि Amazon के जंगलों में रहते हैं तब ही तो कहा जाते हैं कि इनसे पंगा नहीं लेना चाहिए हलंकि आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये साप जहरीले नहीं होते हैं लेकिन वही बात है कि ये साप इतना बड़ा और ताकतवर है जहरीला होने किसे जरत क्या है ये लोगों को वैसे ही निकल जाए दूस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि केंग कोबरा को सापों का राजा क्यों कहा जाता है अखर पूरी दुनिया इन्हें देखकर यूँ ही क्यों डर जाते है दूस्तों आपका सोचना बिल्कुल साइए ये दुनिया के सबसे जहरीले साप होते हैं अगर किसी को इसने डस लिया तो उसका बच्चरा नेक्स्टों इंपॉसिबल है दूस्तों ये 10 फीट से लेकर 13 फीट तक लंबे होते हैं अलंकि दुनिया का सबसे लंबा कोबरा साप 18 फीट का पाया गया था जिसें इंडोनीजिया में पकड़ा गया था और अब ये साप लंदन के एक जू में रखा गया है क्या आप यकीन कर सकते हैं कि ये एक बार में 7 अमिल जहर अपने अंदर से निकाल सकते हैं दूस्तों अगर इस साप ने किसे इंसान को काट लिया तो समझेए कि 30 मिनट के अंदर उसकी मौत तया है जो इनका जहर है उसकी ताकत का अंदाजा आप इसी बैद से लगा सकते हैं कि एक बड़े से हाथी को एक बार अगर ये काट ले तो वो 3 घंटों में मर जाता है और शायद यही वज़ा है कि इन्हें सांपों का राजा कहा जाता है दोस्तों आप बने रहे हैं हमारे साथ क्योंकि आगे हम आपको दिखाने वाले हैं कुछ और बेहत खतरनाक सांप दोस्तों मेडूसा सांप अमेरिका के निव यॉर्क शेहर में एक बार देखा गया था जिसकी लंबाई थी 25 मीटर जियां साई सुना आपने 25 मीटर दोस्तों इसके बैरे में कहा जाता है कि ये सांप अमेरिका के इतिहास का सबसे बड़ा सांप था जिससे पकड़ने में वन अधिकारियों को 25 मिनट लग गए थे और आप इसी बात से इसका अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कि इतना बड़ा रहा होगा दोस्तों अमेरिका में एक सर्कुस कंपनी है जिसका नाम है फुल मून प्रोडक्शन और अब वो इस सांप की देखभाल करता है बदले में वो इसे अपने सर्कुस में इस्तेमाल करने लगे हैं इनफाक्ट ये 25 फीट का लंबा सांप इनका शो स्टॉपर है इस सांप दुनिया के सबसे जहरीले सांपों में से एक है ये सांप आफरिका के सहरा जंगल में पाए जाते हैं इन्हें इनके ब्लाक कलर के जबड़े के लिए भी जाना जाता है ब्लाक मांबा को चूजे खाना बहुत पसंद है ये सांप तकरीबन 6 फीट से 9 फीट लंबे होते हैं एक तरीके से देखा जाए तो ये इनसानों से लंबे होते हैं अलंकि आफरिका में एक बार 14 फीट लंबा ब्लाक मांबा भी देखा जा चुका है ये सांप जब किसी को बाइट कर ले जिन्दा बचने के लिए उसके पास ज्यादा से ज्यादा 40 मिनट होते हैं दोस्तों ये रिंगने में भी बहुत तेज होते हैं ये एक घंटे में 12 मील तक बिना थके बिना रुके रिंग सकते हैं कहा जाता है कि ये आफरिका के रेगिस्तान में ही रहते हैं लेकिन कई बार इने शहरी अलाकों में भी देखा जा चुका है। हर साल आफरिका में दो से तीन हजार लोग इस साम के काटने से मर जाते हैं। आज तक इनके डसने के बाद कोई भी इंसान नहीं बच सका है। यभी अमेरिका में पाई जाने वाली अनाकॉंडा की एक प्रजाती है। लेकिन जब कुछ दिनों बाद एक बार फिर से इसे देखा गया तो लोग इतने डर गए कि सब उस एरिया को खाली करके वहाँ से चले ही गए बात यहां तक फैल गई कि उस शेहर की एक लोकल कमपनी ने इस साप के नाम पे एक टी-शिर्ट तक निकाल दी और लोगों ने इस देखकर इनकी जान निकल गए थी दूस्तों उस बुक के मताबिक उस अनाकॉंडा की लंबाई 60 से 62 फीट के बीच थी इस साप इतने खतरनाक होते थे कि जंगलों में जो इनके सामने आ गया उसे यह सीधे निगल लेते थे इंग्लेंड के उन वन अधिकारियों का कहना था कि इनकी आँखों के सामने इस महाविशाल साप ने दो कुट्टों को निकल लिया था अप इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि कि इतने भयानक होते होंगे नुमबर एट रैटल स्नेक रैटल स्नेक भी दुनिया के सबसे ख़दरनाक सापों में से एक है का जाता है कि अगर इस साप ने किसी को जगर लिया तो उसकी मौत बहुत दर्दनाक होती है दोस्तों एक तो ये हद से ज्यादा बड़ा और उपर से उतना ही ताकतवर होता है दोस्तों ये कहानी भी अमेरिका के फ्लॉरिडा की है जहां को चड़िया पकड़ने वाले लोग जब जंगल में गये तो उन्हें ये देखा उन सबकी जान हलक में आ गई ये हद से ज्यादा बड़ा था दोस्तों इस साब को बड़ा हमलावन माना जाता है दोस्तों एक बार अमेरिका के ही कुछ आनिमल हंटर्स हेलिकॉप्टर से कॉंगो देश के एक जंगल के उपर से गुजर रहे थे और तब उन्हें ये 52 फुट लंबा साब देखा इसे देखकर उन सबके होश उड़ गए ये अपनी तरह का बिल्कुल यूनीक साब था क्योंकि इसका उपरी बॉड़ी पार्ट तो बिल्कुल ही काला था लेकिन नीचे का हिस्सा सफेध था दोस्तों इसे देखकर इन्हें लगा कि इस अनोखे साब को पकड़ लेना चाहिए लेकिन जैसे इन्होंने कोशिश की बदले में साब ने इन सब पे हमला कर दिया अन्त में सबको लगा कि अपनी जान बचाकर भागने में ही फायदा है और सबको जंगल छोड़कर भागना पड़ा वैसे भी सोची अगर इस साब ने बिना डर इतने लोगों पे हमला कर दिया तो ये वाकई में खतरनाक ही होगा दोस्तों आपका क्या कहना है कॉंगो के स्मिस्टीरियस साब के बारे में हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं गबॉन वाइपवर को दुनिया के सबसे खतरनाक सापों में से एक माना जाता है इसके बारे में कहा जाता है कि ये अगर किसी को भी डस ले तो मामला वहीं खत्मा जाता है दोस्तों आपको बता दूँ कि गबॉन वाइपर सबसे ज्यादा अमेरिका में पाया जाता है और ये दिखने में बहुत खूबसूरत होता है हलांकि ये जितना खुबसूरत होता है ये उतना ही खतरनाक भी होता है ये जंगलों में रहके शिकार करता है और ये अपने स्किन कलर को ऐसे चेंज करता रहता है कि अन्य जीवों को ये लगे कि ये तो पत्ते हैं लेकिन जैसे ही कोई जीव पत्ता समझ कर इसके आसपास भटके ये वहीं उन्हें दबोच लेता है कई बार तो इस साप ने इंसानों को भी अपना शिकार बनाया है तब ही काल जाता ही कि इनसे कम से कम सौ कदम दूरी रहना चाहिए दोस्तों अब ज़रा इस बड़े साप को भी देख लीजे इसे देखा गया था अमेजन के जंगलों में वो भी 2014 में काल जाता ही कि एक बार इस जंगल के राश्ते से कुछ मचवारे नदी तक पहुँचे वहाँ जैसे इन्होंने अपने बोट से आगे चलना शुरू किया कि ये इनके सामने आ गया दोस्तों बताया जाता है कि इस साप की लंबाई 18 फुट थी और ये मोटा भी बहुत था और अग्रेसिव भी उतना ही था अलंग कि सारे के सारे मचवारे भी बड़े दिलेर थे साप एक किनारे में अपने खाने को डाइजेस्ट कर रहा था और ये सबी उसे पकड़ने की कोशश कर रहे थे ये दिखे दोस्तों ये कितना बड़ा साप है लेकिन ही मचवारे भी काम आनने वाले थे इन्होंने इसे परिशान करना शुरू कर दिया यहां तक कि ये इसे पकड़ कर किनारे तक ले आए इन्हें लगा कि इनके इस हरकत की वज़ा से सब लोग इन्हें शक्तिमान कहेंगे लेकिन दोस्तों हुआ बिलकुल उल्टा इन्फाक्ट इन सबी मचवारों को 600 डॉलर का जुर्माना भरना पड़ा और वापस इस बड़े से सांप को नदी में भी छोड़के आना पड़ा दोस्तों इक बार इंडोनीजिया देश में भी कुछ ऐसा ही वेखने को मिला बाल बल बच गया ये और इसकी वज़ा ये थी कि वहाँ बाकी लोग आ गए लेकिन शायद इस गार्ड को इस तरह अकेले सांप से पंगा नहीं लेना चाहिए था दोस्तों आपको कैसी लगी ये सांपो की स्टोरीज अब हमें कॉमेंट करके बता सकते हैं हमें आपके कॉमेंट का इंदिजार रहता है साथी दोस्तों आपसे एक छोटे से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजे